हेलो फ्रेंड्स, पूरियाँ तो आपने कई तरह से बनाई होगी, खाई होगी, लेकिन आज मैं जो आपके साथ शेयर करने वाली हूँ पूरी की रेसिपी वो बिल्कुल डिफरेंट है। ये पूरी बहुत ज़्यादा हेल्दी होती है, बच्चे तो खाते नहीं हैं इस तरीके से, तो आप पूरियाँ बना के खिला सकते हैं। ये जो रेसिपी है ये आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्दी है, इस खून बढ़ाने वाली मशीन की तरह है ये काम करती है। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं और रेसिपी पूरा देखें। सबसे पहले इस रेसिपी को बनाने के लिए हमने लिया है यहाँ पे दो कप गेहूँ का आटा। उसमें मैं स्वाद के अनुसार नमक डाल ले रही हूँ और उसके बाद थोड़ा सा मोयन डाल रही हूँ क्योंकि पूरी है तो हमें क्रिस्पी बनानी है। और इस पूरी को आप टिफ़िन में रख सकते हैं, बच्चों को स्नैक्स में बना सकते हैं, जब भी चाहें तब कर सकते हैं। अब यहाँ पे मैंने देखिए एक बीट रूट लिया है और एक आलू लिया है और बीट रूट और धनिया पत्ता लिया है मैंने और थोड़ा सा यहाँ पे जीरा पाउडर और धनिया पाउडर और मिर्च। आप अगर मिर्च स्किप करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। अब इन सारी चीज़ों को हमने ले लिया है और मैश कर इसको मिला लेंगे आटे के अंदर जो सारी चीज़ें हमने मिक्स की थी। अब जो हमने ये सारी चीज़ें रखी हैं इनको हम इसके अंदर मिला देंगे। तो चलिए इनको हम मिला लेते हैं। पहले हम इसी से आ, क्योंकि यहाँ पे आलू भी है तो हमें इसके अंदर पानी की मात्रा कम लगेगी और क्योंकि आलू है तो ये बाइंडिंग कर देता है आटे को, तो फिर जितनी ज़रूरत होगी उतना हम यहाँ पे पानी मिलाएंगे। अगर आप पानी नहीं तो अगर आपको ज़्यादा अच्छी और सॉफ्ट सॉफ्ट पूरियाँ चाहिए तो यहाँ पे आप दूध का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, क्योंकि ये हम बच्चों के हिसाब से रेसिपी बना रहे हैं तो आप जितना इसमें एफर्ट डालेंगे उतना ही ये हेल्दी होगा। क्योंकि जो बीट रूट होता है उसमें काफ़ी मात्रा में आयरन पाया जाता है, जितना कि किसी चीज़ में नहीं मिलेगा आपको उतना इसमें मिलता है। जो पोटैटो होते हैं वो काफ़ी अच्छे कार्बोहाइड्रेट होता है, लेकिन जो पोटैटो होता है वो बहुत ज़्यादा बच्चों के हिसाब से अच्छा रहता है। और बॉयल पोटैटो होता है ना तो वो बिल्कुल भी नुकसान नहीं करता है। तो यहाँ पे मैंने जो पोटैटो है उसको मैंने बॉयल करके लिया है क्योंकि हम इसकी बाइंडिंग करेंगे। तो देखिए यहाँ पे थोड़ा सा ही मैंने पानी लिया है और क्योंकि इसके अंदर मोयन भी है तो बस इसका डो हमने रेडी कर लिया है। और डो देख ही सकते हैं आप कैसा, जैसा पूरी का डो होता है ना उसी तरह से हमें इसका डो रेडी करना है। तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है बीट रूट का, देखते ही आपका मन हो रहा होगा कि बस कब बना ले और खा ले। तो देर किस बात की है, अभी विंटर्स आ गए हैं तो अभी बीट रूट भी बहुत अच्छे से आ रहा है, ताज़ा ताज़ा एकदम। तो जाइए फटाफट किचन में और बनाइए ये वाली रेसिपी। तो अब हमने जो है इसको 10 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रखा था और उसके बाद अब हम जो आटा तैयार किए हैं उनकी हम जो है लोइयाँ बना लेंगे।
इसकी जो लोइयाँ हैं वो आप जितना भी बड़ा साइज़ आप बनाना चाहें उतना आप बना सकते हैं। मैं अपने हिसाब से बना रही हूँ। और पूरियों को जो साइज़ होता है उसी हिसाब से हम बनाएंगे। तो बस देखिए यहाँ पे मैंने थोड़ा सा हाथ को चिकना कर लिया है और जो हमने यहाँ पे पेड़े बनाए थे उनको रोल कर ले रहे हैं। और बस अब इसको हम एक तरफ मैंने ऑयल रख दिया है गर्म होने के लिए। आप इसको घी में भी बना सकते हैं, रिफाइंड ऑयल में भी बना सकते हैं, लेकिन जो रिफाइंड ऑयल होता है अभी काफ़ी हेल्दी बिल्कुल भी नहीं माना जा रहा है, तो आप इस उसको नहीं यूज़ करें तो ज़्यादा अच्छा है। तो यहाँ पे आप घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो इसको खाने से क्या होगा कि एक तो बच्चों को, हाँ, जो बीट रूट नहीं खाते हैं वो अच्छे से खा लेंगे और कलर इतना प्यारा आता है कि अट्रैक्ट करेगा ये खाने के लिए। तो बस यहाँ पे देखिए मैंने पूरियों को बेल लिया था। अब हमने ऑयल को गर्म कर लिया है और अब हम इसको धीमी धीमे लो टू मीडियम फ्लेम पे इस तरह से दबाते हुए पूरियों को सेक लेंगे। जब एक साइड से अच्छे से सिक जाएंगी, थोड़ी सी फूल जाएंगी, तब हम दूसरे साइड से भी आ, हम इसको पलट देंगे और अलट पलट करके हम पूरियों को सेक लेंगे। बीट रूट की पुलाव की रेसिपी अगर आप सब कमेंट करके बताइएगा तो मैं ज़रूर शेयर करूँगी। इसका पुलाव भी बहुत टेस्टी बनता है। आप ऐसा लगेगा ही नहीं कि इसमें आपने बूट बीट रूट डाला है, इतना टेस्टी बनता है और एकदम देख सकते हैं। तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। यहाँ पे आप देखिए पूरियाँ कितनी अच्छी अच्छी फूली फूली बन रही हैं। कोई कह सकता है कि बीट रूट की पूरियाँ हैं, एकदम गुब्बारे की तरह फूली जा रही हैं। थोड़ा सा कलर आप देख सकते हैं कितना प्यारा सा आ रहा है। बच्चे तो देखते ही मांग मांग के खाएंगे। बस एक बार आप बनाइए तो फिर देखिए कैसे मांग मांग के आपसे खाते हैं। बस इसी तरह हम सारी पूरियों को बना लेंगे और फिर सर्व कर लेंगे। तो इन पूरियों को मैं सर्व करूँगी रायते के साथ, चटनी के साथ। तो आप भी इसी तरह से बीट रूट की पूरियाँ बनाइए। और यहाँ पे देखिए मैंने दही रखा है, चटनी रखा है और पूरियाँ रखी हैं। तो बहुत टेस्टी बनी थी। आप भी ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको कैसी लगी। और पुलाव की रेसिपी चाहिए तो कमेंट भी कीजिएगा, तो मैं वो रेसिपी भी आपके साथ शेयर करूँगी। आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ऐसी और अच्छी अच्छी यूनिक रेसिपी देखने के लिए मिलती हूँ मैं अपनी अगली वीडियो में।
Thanks for watching my video. और फ्रेंड्स, एक लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलें। एक लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है। Bye bye, thank you.